आज मैं आपसे किसार शेयर करने वाली हूँ नवरात्रे स्पेशल नो अनियन गार्लिक वेच थाली के रेसिपी जिसमें मैंने बनाया है टमाटर वाली अरहर मसूर दाल एक क्रीमी डिलिशिस सा मतर पनीर ये स्वादिस सा दिखने वाला आलू दम मलाईदार केसर फिर्णी सैलेड में मैंने सर्फ किया है खीरा मूम फली की एकदम चटपटी सी चटनी ट्राइफ फूर्ट्स वाला बहुती ईजी और स्वादिस्ट पलाव और ये गर्मा गर्म और फूली फूली पूरियां तो अगर आपको मेरी आज के रस्पी पसंद आती है तो प्लीज में चैनल को सस्क्राइब कीजे वीडियो को लाइक कीजे और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंट सो फैमले में जरूरू शाय कीजे तो चलिए रस्पी बनाना स्टार्ट करते हैं सो लेट्स बिगिन तो सबसी पहले हम बनाएंगे मटर पनेट इसी बनाने के लिए एक कराई में आड करें एक बड़ा चमच तेल आप घी का भी इस्तुमाल कर सकते हैं इसमें हम आड कर देंगे दो दालचीनी के टुकरे तीन इलाइची जिसे मैंने हलका सा खोल लिया है पांच लॉंग, एक हरी मिर्च, दो इंच अद्रक, दस काजू, दो बरी चमच मगज दो टमाटर जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है और अब हम इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसे हमें तब तक उख करना है, जब तक हमार जो टमाटर है, वो सॉफ्ट ना हो जाए तो इसके लिए मैं इसमें जरा सा नमक अड़ कर देती हूँ और इसे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ और अब हम इसे तब तक उप करेंगे जब तक हमार जो टमाटर है वो soft ना हो जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमार जो टमाटर है वो बिल्कुल soft हो गया है और अब हम इसे completely ठंडा हो जाने देंगे जैसे हमारा मसाला ठंडा हो जाएगा हम सारे मसालों को blending jar में transfer कर लेंगे और अब मैं इसे अच्छी तरीके से पीस लेती हूँ ज़रूरत लगने पर आप थोड़ा सा पानी इसमें add कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने मसाला को अच्छी तरीके से पीस लिया है gas on करेंगे और सेम करहाई में add करेंगे एक चमच तेल और एक चमच गी आधी छोड़ी चमच जीडा, एक सूखी लाल मिर्च, एक चमच काश्मेरी लाल मिर्च पाउडर और अब हम इन सबको अच्छी तरीके से mix कर लेंगे next हम इसमें ये paste add करेंगे और ये जो बाकी paste बचा है उसमें हम पानी add करके, इसे अच्छी तरीके से mix करके, इसमें add करेंगे पर सबसे पहले हम इसे अच्छी तरीके से mix कर लेते हैं, नहीं तो हमारा जो मसाला है वो जल जाएगा तो यहाँ पर मैंने मसालों में पानी मिक्स कर लिया है इसे भी हम इसमें आट कर देंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसे मिक्स करने के बाद हम इसे धक कर कूक करेंगे जब तक हमारा मसाला जो है वो तेल ना छोड़ दे मटर आड़ कर देंगे और अब हम इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे जैसे यह मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसमें आड़ कर देंगे पनीर तो यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पनीर ले लिया है इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे बहुत जादा मिक्स ना क नहीं तो आपका जो पनीर है वो तूटने लगेगा और अब मैं इसमें आड़ कर दूंगी आधा ग्लास पानी और इसे मिक्स कर लेंगे वापस से मैं आधा ग्लास पानी आड़ कर दूंगी और इसे मिक्स कर लोंगी टोटल में मैंने एक ग्लास पानी इसमें आड़ किया है और अब हम इसे ढखकर 5-7 मिनट के लिए कुक करेंगे, फ्लेम बिल को लो पर रखेंगे, तो यहाँ पर 5-7 मिनट हो गए हैं, लेट उठाएंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारे सबजी जो है, वो बनकर तयार है, गैस कर लेंगे बन, और अब मैं इसमें आट करूंगी एक चमच कास्तूरी मेथी, और एक बड़ा चमच फ्रश क्रीम, और इन सब को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारा स्वातिस तर दिखने वाला मटर पनीर बनकर तयार है, और अब हम चलते हैं इसकी नेक्स प्रोस प्रिक कर लिया है, और अब हम ले लेंगे एक टमाटर, दो इंच अद्रक, एक हरी मिर्च, इन सब का पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है, और अब हम बनाएंगे एक मसाला मिक्स, तो इसके लिए एक बूल में आट करेंगे आधी चोटी चमच हल्दी पाउडर, एक चमच का पाली मिर्च पाउडर, एक चमच केचन किंग मसाला पाउडर, आधी चोटी चमच गरम मसाला पाउडर, इन सब को अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, नेक्स हम इसमें आट कर देंगे जरा सा पानी और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, पानी आट करने से ह आप घी भी आड़ कर सकते हैं, नेक्स्ट हम इसमें आड़ कर देंगे आलू और इसे हम अच्छी तरीके से फ्राइ कर लेंगे, इसे हमें तब तक फ्राइ करना है जब तक इसके ऊपर ब्राउन स्पोट्स ना आ जाए, तो यहां पर हमारे जो आलू है वो फ्राइ हो चुके ह ब्राउन स्पोट्स आ चुके हैं, तो इसे मैं निकाल लेती हूँ और अब हम सीम ओयल में आड़ करेंगे, दो दालचीनी के टुकरे, तीन इलाइची जिसे मैंने हलका सा खोल लिया है, पांच लॉंग, आधी छोटी चममच, पांच फोरण, अब जीरा भी आड़ कर सकते ह एक चुटकी हीम और एक सुखी लाल मिर्च, इन सब को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, और अब हम इसमें आड़ कर देंगे ये मसाला मिक्स पेस्ट, तो इसे एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये नीचे में जाकर बैट जाता है, और अब हम अद्रक और हरी मिर्च का पीस्ट और इन सब को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसे कवर करके 2-3 मिनट के लिए कुक करेंगे तो यहाँ पर 2-3 मिनट हो गये हैं लेड़ उठाकर एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे वापस से मैं इसे ढख देती हूँ और इसे दू मिनिट के लिए और कुक कर लेती हूँ तो यहाँ पर दू मिनिट हो गया है और हमारा जो मसाला है वो बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गया है तो यहाँ पर हमारा जो मसाला है वो कुक हो चुका है और आप देख सकते हो यह दम अच्छी तरीके से ड्राइ हो चुका है और अब मैं इसमें आड़ कर दूँगी आधी छोटी चमच आमचुर मसाला पाउडर और इसे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी जैसी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा हम इसमें आड़ कर देंगे पानी तो यहाँ पर मैं आड़ कर रही हूँ 1.5 कब पानी और अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसमें आड़ कर दूँगी स्वादनों सा नमक flame कर लेंगे high और इसे high flame में एक उबालाने देंगे जैसे gravy में उबाला जाएगा हम इसमें add कर देंगे अपना fry किया हुआ आलू और इसे हम अच्छी तरीके से mix कर लेंगे और अब हम इसका flame कर लेंगे low और इसे ढख कर 5-7 मिनट के लिए cook करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो आलू दम है वो बनकर तयार है तो इसमें मैं add कर देती हूँ एक चमच गी गैस कर लेंगे बन और इसे हम अच्छी तरीके से mix कर लेंगे और last में हम इसमें add कर देंगे धनिया पत्ता और इसे ढख देंगे तो यहाँ पर हमारा आलू दम जो है बनकर तेयार है और अब हम चलते हैं इसकी next process में और अब हम बनाएंगे केसर फिर्णी तो इसे बनानी के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक चौधाई कब चावल यहाँ पर मैंने छोटी दाने वाले चावल लिये हैं इसमें हम आड़ कर देंगे पानी और इसे हम अच्छे तरीके से वाश कर लेंगे इसे आप एक से दो बार अच्छे तरीके से वाश कर लें उसके बाद आप इसमें आड़ कर दें पानी और इसे फूलने के लिए छोदे लगवक आदा गंटे के लिए आधे गंटे के बाद इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम निकाल देंगे और इसे हम ब्लेंडिंग जार में आड़ कर देंगे और इसे हम दरदरा पीस लेंगे तो यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है और यह देखे यह कुछ इस तरीके से देख रहा है एकदम सुमूथ पेस्ट नहीं बनाना है हलका सा दरदरा ही रखना है और अब मैं इस पेस्ट को एक बोल में ट्रांसफर कर लूँगी और बाकी जो ब्लेंडर में लगा हुआ है उसमें पानी आड़ करके इसमें आड़ कर देंगे और इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी तो यहाँ पर हमाज चावल का जो पेस्ट है वो बनकर तयार है और अब हम एक करहाई लेंगे और इसमें हम एड़ कर देंगे एक लिटर फुल फैट मिल्क और उसके बाद हम यह चावल का पेस्ट आड़ करेंगे और एक चौथाई चमच केसर के स्ट्रांस आड़ करेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसे हमें इसी तरीके से लगातार चलाते रहना है बीच में आप बिल्कुल ना छोड़े नहीं तो यह नीचे में जाकर लग सकता है जब यह इस तरीके से हलका सा गाड़ा हो जाएगा और आपको चावल के दाने इस तरीके से देखने लगेंगे तब आपको इसमें आड़ करना है आदी छोड़ी चमच चिनाइची का पाउडर और चीनी यहाँ पर मैं आड़ कर रही हूँ आधा कप चीनी और अब हम इन सब को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हम लगातार इसी तरीके से चलाते हुए कुक करेंगे जब तक यह अच्छी तरीके से गाढ़ा ना हो जाए और इसमें से बॉबल्स इस तरीके से देखने ना लगे तो यहाँ पर हमारी केसर फिर्नी जो है वो बनकर तयार है तो हमें पता कैसे चलेगा कि हमारी केसर फिर्नी जो है वो बन गई है तो इसके लिए एक spoon लें और इसे इस तरीके से dip करें और इसके पीछे वाला portion देखें अगर यह अच्छी तरीके से covered है इसका मतलब यह है कि हमार जो फिर्नी है वो बनकर तयार है इससे ज़ादा आप इसे cook ना करें ग्यास कर लेंगे बन और इसमें हम add कर देंगे dry fruits में serve कर लेती हूं इसे garnish करेंगे कुछ dry fruits और केसर के strand से तो यहाँ पर हमारी केसर फिर नी जो है वो बनकर तयार है तो इसे मैं fridge में ठंडा होने के लिए रख देती हूं और अब हम चलते हैं 2 cup चावल इसे में 2-3 बर पानी से अची तरीके से wash कर लूएंगे और अब हम पानी में एक उबाला ने देंगे जैसी पानी में इक उबाल आ जाएगा हम इसमें अड़ कर देंगे अपना चावल और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे बहुत जादा ना मिक्स करें नहीं तो चावल के टूटने के चांसे होते हैं आप इस प्रोसेस को कुकर में भी बना सकते हैं मैं इसे बर्तर में बनाना प्रिफर करती हूँ और अब हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक हमार जो चावल है वो बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए तो यहाँ पर हमारा जो चावल है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है तो अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे और इसे प्लेट पर डाल कर अच्छी तरीके से फैला लेंगे और इसे हलका सा ठंडा हो जाने देंगे गैस ओन करके एक प्रांच चराएंगे और इसमें हम आट कर देंगे दो चमच घी घी को हम अच्छी तरीके से गरम हो जाने देंगे उसके बाद हम इसमें आट कर देंगे एक चमच जीरा एक सुखी लाल मिर्च और इन सब को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे नेक्स हम इसमें आड़ करेंगे दो दालचीनी के टुकरे, पांच नौंग और तीन इलाइची जिसे मैंने हलका सा खोल लिया है इन सब को हम कर लेंगे अची तरीके से मिक्स उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे 10 से 12 काजू और 2 चम मच किश्मिश और इन सब को हम अची तरीके से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसमें आड़ कर देंगे चावल और इसे हम अची तरीके से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर हमारा सूपर इजी ड्राइफ रूट्स वाला प्लाव बनकर तयार है और अब हम चलते हैं इसकी नेक्स प्रसेस में और अब मैं बनाओंगी टमाटर वाली मसूर अरहर की दाल इसकी लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक चौथाई कप मसूर की दाल एक चौथाई कप अरहर की दाल इसमें हम add कर देंगे पानी और इसे एक से दोबार अच्छी तर्के से wash कर लेंगे इसे हमें सोक नहीं करना है इसे हमें direct बनाना है धूली हुई दाल को हम cooker में add कर देंगे इसमें हम add कर देंगे आधी छोटी चमच हल्दी पाउडर एक चौथाई चमच हीन एक medium size का टमाटर जिसे मैंने roughly chop कर लिया है स्वाद अनुसार नमक और एक ग्लास पानी एक चमच घी लेट कर लेंगे बन और इसे हम high flame में 3 विसल आने तक और low flame में 2 विसल आने तक cook करेंगे जैसे हमारा cooker ठंडा हो जाएगा वैसे हम इसका लेट खोलेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से mix कर लेंगे तो यह देखे हमारी दाल कितनी अच्छी तरीके से बनी है और अब मैं इसमें add कर दूंगी धनिया पत्ता और इसे हम अच्छी तरीके से mix कर लेंगे और अब हम लगाएंगे इसके उपर एकदम simple सा तर्का और अब हम add करेंगे एक simple सा तरका, उसके लिए gas on करके एक तरका पैंट चरहेंगे और इसमें हम add कर देंगे एक चमच गी, गी को अच्छी तरीके से melt हो जाने देंगे और इसमें हम add कर देंगे आदी छोटी चमच जीरा, जीरा को हम भूरा होने तक cook करेंगे, गैस कर देंग मूमफली धनिया पत्ता की तीखी चटपटी सी चटनी तो इसी बनाने के लिए एक ब्लेंडिल जार में आड़ करें एक मुठी धनिया पत्ता दो इंच अध्रक जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है दो हरी मिर्च एक चथाई कप मूमफली जिसे मैंने हलका सा ड्राय आधा निवो करस अड़ करेंगे स्वादनुसा नमक और जरा सा पानी अड़ करके इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तयार कर लेंगे तो यहां पर हमारी तीखी चटपटी मूमफली की चटनी बनकर तयार है और यह देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी लगरे रेंग्दम परफेक्ट तो चलिए अब हम चलते इसकी नेक्स पसिस में और अब हम बना लेते हैं पूरियां तो पूरी बनाने के लिए एक बूल में आप आड़ करें एक कप गिहूं का आटा जरा सा नमक और एक चमच तेल इन सब को पच्छी तरीके से मिक्स कर लें उसकी बाद थोड 10 मिनिट हो गया है । 1 little उन घृँन करें से और अब कि लोई कट कर लेंगे ऑर अब और शی अच्छी तरीके से राउंड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से रॉल कर लेंगे पूरी के शर्प की तो यहाँ पर मैंने यह एक पूरी बना लिया है सेम इसी तरीके से दूसरी बनाएंगे और यह तीसरी बनाएंगे और अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे गरम तेल में पूरी को डालेंगे और इसे इस तरीके से गुल-गुल घुमाते रहेंगे जैसे ही हलका सा फूल जाएगा उसके बाद हम इसे पलट लेंगे और दोनों तरफ हलका सा भूरा कलर आने तक हम इसे फ्राइ करेंगे तो यहाँ पर हमारी एक पूरी जो है वो फ्राइ होकर तयार हो गई है सेम इसी तरीके से ये दूसरी पूरी और ये तीसरी पूरी भी फ्राइ कर लेंगे तो यहाँ पर हमारी सारी डिशर्स जो है वो बन कर तयार है तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं तो चलिए सर्विंग के प्रसेस में तो सबसे पहले हम सर्फ करेंगे ये टमाटर वाली अरहर मसूर दाल, ये क्रीमी डिलिशिस सा मतर पनीर, ये स्वादिस्ता दिखने वाला आलू दम, मलाईदार केसर फिर्णी, सैलेड में मैंने सर्फ किया है खीरा, मूम फली की इक्तम चटपटी सी चटनी, ट्राइफ वीडियो को लाइक कीजिए और में वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फामली में जरूर शेयक कीजिए, थैंक्स वर वाचिंग, बाबाई